बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में मेरे साथ आ, मेरे तीन क्लाइंट बैठे हुए हैं। दो मरीज़ तो मेरे एडवर्टाइजमेंट के लिए, क्योंकि इसका हमने ट्रांसप्लांट किया हुआ है तो वो मैं इसलिए दिखाना चाहता हूँ। लेकिन एक जो दरमियान में बैठा हुआ है इसका मैं डोनर साइड दिखाना चाहता हूँ ताकि आप लोगों को एक जनरल इन्फॉर्मेशन मिल जाए इसके बारे में, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो <clears throat> पहले बात करते हैं इसका। इसका हमने पहले एक सेशन किया था और उसका तकरीबन डेढ़ साल हो गया है। इसका हमने वर्टेक्स पे अभी दूसरा सेशन किया है जिसकी छः महीने हो गए। तो अभी अगर आप लोग वर्टेक्स, इसका फ्रंट बिल्कुल परफेक्ट है, किसी को पता नहीं चलता है कि ये ट्रांसप्लांट है। एडवर्टाइजमेंट में, वीडियोस में या पिक्चर में हमेशा आप लोगों को लोग हेयर ट्रांसप्लांट का फ्रंट से व्यू दिखाते हैं, या ज़्यादा से ज़्यादा अगर बंदा फुल गंजा ना हो तो ऊपर से भी दिखा देते। लेकिन जो फुल बाल्ड होते हैं ना, जिसका वर्टेक्स भी खाली होता है, तो वर्टेक्स पे अच्छा रिजल्ट नहीं आते और वहाँ पे ट्रांसप्लांट भी करके तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट रिजल्ट आते हैं और स्लो आते हैं। लेट से जब इसको मैंने ट्रांसप्लांट किया था छः महीने पे इसके फ्रंट के बाल काफ़ी आए होंगे, लेकिन अभी इसका सिक्स मंथ चल रहे हैं, लेकिन वर्टेक्स के बालों ने उतना ग्रोथ नहीं किया है जितना फ्रंट पे करते स्पीड से। तो यहाँ पे भी रिजल्ट आता है लेकिन वीक रिजल्ट आता है। तो इसलिए मैं देखो, अगर आप लोग फ्रंट से देखें इसका कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त हेयर लाइन है। लेकिन इसका मैं वर्टेक्स दिखाता हूँ, वर्टेक्स पे अब भी इसका देखो ये खाली है, इसका हमने किया हुआ है लेकिन छः महीने हो गए। तो मतलब मेरा ये पॉइंट दिखाने का ये है कि आप लोगों को ये पता हो कि वर्टेक्स पे ग्रोथ स्लो आती है और टाइम लेते हैं और फ्रंट की तरह नहीं आते है, क्योंकि फ्रंट की स्किन सॉफ्ट होती है, वहाँ पे ग्रोथ अच्छा होता है, यहाँ की स्किन हार्ड होती है तो यहाँ पे स्लो आते हैं। लेकिन आती है, इसमें रिज़ल्ट ज़रूरी नहीं है कि फेल हो या बिल्कुल नहीं आएगा, लेकिन फ्रंट की तरह कभी नहीं होते। तो ये पॉइंट मैं आप लोगों को बताना चाहता कि जो वीडियोस फुल सर की या जो रिज़ल्ट लोग दिखाते हैं या मैं दिखाता हूँ, हम अक्सर मरीज़ का सामने से या ऊपर से पिक्चर ले लेते, वर्टेक्स को शामिल नहीं करते। अभी ये जो हमारे क्लाइंट है इसका भी मैंने किया हुआ है, इसका तकरीबन कितना टाइम हो गया?
One year two months.
आ, इसके चौदह महीने हो गए। देखो सामने से कितना अच्छा लग रहा है, लेकिन इसका वर्टेक्स सामने नहीं किया हुआ है, इसका वर्टेक्स सेशन बाकी है देखो। लेकिन ये वर्टेक्स इसलिए मैं आप लोगों को कहता हूँ कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये दोनों आप लोगों को गंजे नज़र नहीं आते, ऊपर से वर्टेक्स सामने से किसी को पता नहीं चलते, हाँ ऊपर वाले कैमरे में नज़र आते हैं। तो कुछ लोग आते हैं कि इसका थोड़ा डोनर होता है, कहते पहले वर्टेक्स मेरा कवर कर दे, फ्रंट को छोड़ दे, फ्रंट पे थोड़े बाल होते हैं। तो मैं हमेशा उसको कहता हूँ कि ये डोनर साइड हमेशा फ्रंट पे पहले इस्तेमाल करें, फ्रंट हो जाए वर्टेक्स पे अच्छा ना भी हो तो वर्टेक्स कवर हो जाते हैं। अच्छा, ये दोनों रिजल्ट किए अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग लाइन हेयर लाइन देख सकते हो, इसका तो बहुत ही परफेक्ट है आ, और इसका भी बहुत ही अच्छा है, लेकिन डेंसिटी इसकी ज़्यादा है कंपेरेटिवली इसकी निस्बत, हालांकि इसके बाल भी मोटे मोटे हैं। इसका मैं दिखाता हूँ, यहाँ चेकअप के लिए आया था। देखो नहीं सामने से अगर आप लोग देखो गंजा इतना नहीं लगता है, लेकिन ये फुल बाल्ड है यहाँ तक। अब इशू क्या है इसके डोनर साइड की मैं वीडियो दिखाना चाहता हूँ।
ये वीडियो में देखो, अगर इसका मैं पिक्चर ले लो या वीडियो में आप लोग देखें, आप लोग कहेंगे कि कितना अच्छा डोनर है, डॉक्टर हबीब कहते हैं डोनर अच्छा नहीं है। हमारे साथ इस तरह होता है, अक्सर मरीज़ पिक्चर भेज देते हैं, हम इधर से कमेंट कर देते हैं हाँ ये डोनर तो बहुत अच्छा है। फिर क्या होता है, जब मरीज़ सामने से आता है तो उस डोनर में कुछ भी नहीं होता है। अभी इस बंदे ने इस डोनर में बाल जो है ना सफ़ेद है, बहुत दूर दूर है और सारे सिंगल वाले हैं और इसने कलर किया हुआ है, इसी वजह से ये वीडियो में या पिक्चर में आप लोगों को ज़्यादा लगता होगा। अभी इसमें अगर आप लोग देख लो, इसमें बाल है यहाँ पे थोड़े से अच्छे, लेकिन साइडों से बहुत ही वीक है इसका। अगर आप लोग देख ले, स्किन नज़र आते हैं, बाल दूर दूर है और वाइट है, यानी ग्रे हेयर्स। ग्रे हेयर्स जिस डोनर में होते हैं वो वीक डोनर होते हैं। जो ब्लैक बाल होते हैं जिस डोनर में मोटे मोटे बाल होते हैं और ज़्यादा डेंस जो होते हैं वो स्ट्रांग डोनर्स होते हैं। तो ये मरीज़ इसलिए मैंने दिखाया था कि आप लोगों को पता हो कि ये पिक्चर वीडियो में और फिज़िकल चेकअप में बहुत फ़र्क होता है। अक्सर मुझे मरीज़ पिक्चर भेज देते हैं तो मैं उसको बोलता हूँ कि ये मैं एसेस नहीं कर पा रहा हूँ, आप अगर सामने चेकअप के लिए आ जाए तो बहुत अच्छा है। हाँ, जिन लोगों ने ऑनलाइन कंसल्टेशन करनी होती है, फॉर एग्जांपल कराची से या कहीं दूर से आपने व्हाट्सएप पे पिक्चर भेज दी है, तो उसमें भी ये मिसअंडरस्टैंडिंग आ सकती है कि आपका डोनर अच्छा ना होगा लेकिन पिक्चर में अच्छा नज़र आते हैं। तो ये इस तरह हमारे साथ कभी कभी हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर मरीज़ों का मैं फ़िज़िकल चेकअप कर लेता हूँ तो उसको तो मैं सामने से बता देता हूँ। लेकिन जो लोग डॉक्टरों को पिक्चर भेजते हैं उसके माइंड में ये बात होनी चाहिए कि ये पॉसिबिलिटी है कि पिक्चर में आपका डोनर अच्छा लगे और ये डोनर अच्छा ना हो। दूसरी पॉसिबिलिटी ये भी है कि मेरा असेसमेंट गलत हो। कभी कभी ये भी होता है कि मैंने मरीज़ को बोला होता है कि आपका डोनर वीक है, लेकिन जब हम शुरू कर देते हैं तो उसमें से अच्छे ग्राफ निकल आ जाते हैं, स्किन सॉफ्ट होती है या मेरी जो असेसमेंट होती है वो गलत होती है। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि मैंने बोला होता है कि बहुत ही स्ट्रांग डोनर है, लेकिन वो डोनर स्ट्रांग नहीं होता है, क्योंकि डोनर का सही पता जिस टाइम आप फॉलिकल निकालते हो या जो बंदा निकालते हैं वही बता सकते हैं, क्योंकि कभी बाल मोटे होते हैं लेकिन उसका रूट बहुत छोटा छोटा होता है, तो वो डोनर भी वीक में आ जाते हैं। तो थैंक यू फॉर वाचिंग। ये एक जनरल इन्फॉर्मेशन की वीडियो थी आप लोगों के लिए। अल्लाह हाफिज़।